विशाल धोटे इनका सवाल ऐसा है कि मांस खाने की प्रथा अगर ब्राह्मणों में थी, ब्राह्मण मांस खाते थे मनुस्मृति में कहा गया है, या फिर मांस खाना कंपलसरी था, तो आगे चलकर ये मांस खाना कब बंद हुआ होगा? ये कहना तो कठिन है कि मांस खाना कब बंद हुआ होगा, लेकिन भारत में अलग-अलग परंपराएं रही हैं। एक जैन परंपरा रही है। जैन परंपरा में प्राणी हिंसा को बहुत महत्व दिया गया है, यानी प्राणी की किसी भी अवस्था में हिंसा नहीं करनी चाहिए, इसको महत्व दिया गया है। शायद जैसा जैसा जैन विचारधारा का प्रभाव बढ़ते गया, वैसे वैसे ये मांस खाने की प्रथा बंद होते गई होगी कुछ लोगों में। और जैनों का सबसे ज्यादा प्रभाव किसमें बढ़ेगा? ब्राह्मणों में बढ़ेगा, क्योंकि ज्यादातर ब्राह्मण जैन बने। पहले जो भी धर्म परिवर्तन हुआ, चाहे वो बौद्ध धर्म हो चाहे कुछ भी हो, उसमें ब्राह्मण ही गए। यानी धर्म को विरोध करने वाले भी ब्राह्मण थे, क्योंकि ज्ञान के क्षेत्र में वो ज्यादा सोचते थे, ज्यादा विचार करते थे, अभ्यास करते थे। बाकी लोगों को उस क्षेत्र में चांस कम था। तो इसलिए शायद ये जैनों का जो प्रभाव था, और उसमें काफी ब्राह्मण लोग थे, आपस में रिश्तेदार रहे होंगे, एक से दूसरे तक ये बातें फैलते गई होगी, और उसमें से ब्राह्मणों ने मांसाहार से दूर रहना चाहिए यहाँ तक की प्रथा आगे आई, और बाद में मनुस्मृति में भी वो डाला गया। वो श्लोक मैंने आपको सुनाया भी है कि जो ब्राह्मण मांस खाता है उसको अच्छी गति प्राप्त नहीं होती है, इसलिए किसी ब्राह्मण ने मांस भक्षण नहीं करना चाहिए। लेकिन ये बंगाल के ब्राह्मणों ने आखिरी तक नहीं सुना। बंगाल के ब्राह्मण आखिरी तक मच्छी खाते रहे, मच्छी उनके जीवन का हिस्सा रही। तो कुछ ब्राह्मणों ने नहीं त्यागा, लेकिन भारत के मैक्सिमम ब्राह्मणों ने और उत्तर के ब्राह्मणों ने त्याग दिया। महाराष्ट्र के ब्राह्मणों ने भी ज्यादातर त्याग दिया। ये परंपरा कोई एक दिन में नहीं खड़ी हुई, यानी जो जैन धर्म का अवधि माना जाता है वो कम से कम ढाई हजार साल का तो माना ही जाता है। तो पहले शायद इतना प्रभाव नहीं था, शायद पंद्रहवीं सोलहवीं शताब्दी के बाद में ये प्रभाव बढ़ते गया और गए पाँच सात सौ सालों में ब्राह्मणों ने मांस खाना वगैरह छोड़ दिया, ये हो सकता है।
या फिर उससे भी ज़्यादा अवधि, सात आठ सौ सालों में। महाराष्ट्र में सभी जगह प्राणी जो है, मनुष्य प्राणी जो है, वो हमेशा मांसाहार करने वाला भी रहा है और फलाहार करने वाला भी रहा है, हमेशा, शुरुआत के दिनों से, रानटी अवस्था से लेकर। उसका स्ट्रक्चर भी वैसा है कि वो दोनों है, शाकाहारी है और मांसाहारी भी है। इसलिए जब उसके पास में अनाज की समृद्धि बढ़ते गई, वो खेती करने लग गया, पशु पालने लग गया, तभी वो अफोर्ड कर सकता था कि वो मांसाहार को छोड़ दे। उसके पहले तो ये संभव नहीं था। इसलिए उसके अनाज के समृद्धि के साथ में, प्राणी जगत के समृद्धि के साथ में, क्योंकि प्राणी जगत से उसको अंडे मिलते थे पंछियों से, गाय से दूध मिलता था, दही मिलता था, छाछ मिलता था, तो उसके लिए मांस को छोड़ना आगे चलकर संभव हुआ। पहले अंडों को तो मांस माना ही नहीं जाता था, आगे चलकर शायद अंडे भी मांस में डाले गए। ये परंपरा इस कारण बड़ी हो गई। जैसे महाराष्ट्र में दिखता है कि वारकरी संप्रदाय की परंपरा है। वारकरी संप्रदाय की परंपरा 700 सालों की है। ये वारकरी संप्रदाय की परंपरा में सबसे ज्यादा कौन सी जातियां इन्वॉल्व हुई? शूद्र जातियां इन्वॉल्व हुई। इन शूद्र जातियों में मांस खाने की परंपरा आम थी, उनके जीवन का हिस्सा था। लेकिन ये सभी जो संत थे वो प्राणी मात्रा पर दया करने वाले, तत्व ज्ञान को मानने वाले थे। धीरे धीरे ये बात बढ़ती गई। आगे ये नियम पनपा कि जो अपने गले में रुद्राक्ष की माला डालेगा या फिर जो पंढरपुरी माला होती है वो माला डालेगा, तो वो माला पहनने वाले उस व्यक्ति ने मांस नहीं खाना चाहिए, ये शर्त रखी गई। अब ये शर्त कौन से साल में रखी गई मालूम नहीं, लेकिन कुछ सैकड़ों साल तो हुए ही हुए। तो आपको दिखेगा कि पूरे महाराष्ट्र में ऐसे बहुत लोग हैं कि इनकी जिनकी जातियां मांस खाती है, लेकिन उनके घरों में मांस नहीं होता है। जो लोग अपने आप को वारकरी संप्रदाय के कहते हैं, माला पहनने वाले हैं। अब घर का मेन पुरुष अगर मांस नहीं खाएगा तो पूरा का पूरा घर मांस नहीं खाएगा, ये होता है। तो ये आपको ये दिखेगा कि मांस न खाने वाले बहुत ज्यादा वारकरी संप्रदाय के लोग महाराष्ट्र में मिलेंगे आपको, जैन धर्मीय मिलेंगे। उसी ढंग से ब्राह्मणों में ये आया होगा।
लेकिन देश के काफ़ी प्रांतों के ब्राह्मण आज भी मांसाहार परंपरागत करते आए हैं, जिसमें मैंने बंगाल का उदाहरण लिया, और भी कुछ प्रांतों के हो गए। उत्तर के ब्राह्मण शायद मांस नहीं खाते हैं, महाराष्ट्र के ब्राह्मण शायद मांस नहीं खाते हैं। ये अंदाजन कहना पड़ता है क्योंकि इसका कोई इतिहास लेखन तो मिलता नहीं है।
अगर आपको ये वीडियो पसंद आया हो तो उसे ज़रूर लाइक करें। लोगों में ये अवेयरनेस फैलाने में हमारी मदद करें। वीडियो को ज़रूर शेयर भी करें। तो हमारे YouTube channel Shyam Manav को विजिट करें। ऐसे सारे वीडियोस का आनंद लेने के लिए हमारे चैनल को SUBSCRIBE करें। उसके लिए SUBSCRIBE बटन दबाएं। नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन दबाएं।